So hello everybody, biggest and the greatest announcement in the history of University of Calcutta आज का रवीवार कोई common रवीवार नहीं है क्योंकि आप लोग में जो भी बच्चे युनिवर्सिटी आफ क्यालकटा के स्टुडेंट्स हो आपके लिए एक बहुत बड़ा अनौस्मेंट है कि University of Calcutta ने अपने सेलिबस को चेंच कर दिया है येस, my dear student friends, येस, rightly heard, University of Calcutta अपना सेलिबस चेंच कर चुका है उसका circular, उसका notice, मेरे screen पर आपको एक second बात दिखेगा दोस्तों मेरे screen पर आपको दिख रहा है, University of Calcutta semester वाला सेलिबस चेंच हो गया है येस, University एक कुछी दिन पहले, like 2017 में ही सेलिबस चेंच क्या था, बट नया education policy के आने के कारण फिर से सेलिबस में चेंच करना पढ़ रहा है, तो आप लोग में जो भी बच्चे HS पास करके फिर्स सेमिस्टर का पढ़ाई स्टार्ट कर चुके हो, थोड़ा सा पास ले लीजिए, वीडियो को देख लीजिए, और कल से कुछ सब्जेक्स परना बंद कर दीजेगा क्या-क्या सेलिबस में चेंच हुआ, मेरे screen पर आपको दिख रहे होंगे फिर्स सेमिस्टर के जो पहले सब्जेक्स थे, वो थे financial accounting one, economics and stats, principle of management and business law उसके जगह पर जो सब्जेक्स आए हैं आपके, अब जो आपको कल से परना है, वो है financial accounting one, जो की है, as it is, accounts है management था, management अभी भी है, नाम चेंच हुआ है, economics था, economics अभी भी है, but, sad, लेकिन, जो सचाई है, stats को हटा दिया गया है stats को पढ़ने का जरूरत नहीं है, और business law को भी पढ़ने का जरूरत नहीं है, क्योंकि business law के जगह पर entrepreneurship development लाया गया है तो नया syllabus कल से जो आप पढ़ेंगे, वो यह है, financial accounting one, principle and practice of management, micro economics and entrepreneurship development अब मैं आपको यह बता दू कि यह rule किसके लिए applicable है, जो बच्चे इस बार admission लोगे, जो बच्चे इस बार admission लोगे, उनके लिए, जो लोगो अलेडी पर रहे हो, आप लोगो अपना पढ़ाई continue रखिए, so guys, बहुत सारा announcement है, भड़े-बड़े announcement है, सारा मैं आपको धीरे यह चिरेशने के लोगे, जो अभचे ऑ्राइबज साराणकत Merciор